Pagoda का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में समझ लेते हैं। Pagoda का अर्थ होता है मंदिर, शिवालय, हिंदुस्तानी मूर्ति मंदिर और मुद्रा या Pagoda मेरू मंदिर। यानी कि जो इस तरीके के मंदिर होते हैं जिन्हें एक के बाद एक टावर या मल्टी लेयर्ड टावर के रूप में बनाया जाता है, यानी कि एक टावर के बाद और टावर और टावर, इस तरीके से जो मंदिर होते हैं उनको Pagoda कहा जाता है। इसके अलावा जो शिवालय या हिंदुस्तानी मंदिर है उनको आमतौर पर Pagoda कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हमारे घर के पीछे एक ऊंचा शिवालय है तो आप कहेंगे a high pagoda rises behind our house, a high pagoda rises behind our house. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक प्राचीन मंदिर पहाड़ पर स्थित है तो आप कहेंगे an ancient pagoda frowns on the mountain side, an ancient pagoda frowns on the mountain side.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।